सच बात पूछिये तो उन्हें एक दिन महफिल सजाने का शौक आया सच बात पूछिये तो उन्हें एक दिन महफिल सजाने का शौक आया मैंने देखा कि क्या हुआ यका यकिन दो दिन मुँए वो सनम जो खुदा बन गए उनका दीदार करना मना है वो सनम जो खुदा बन गए उनका दीदार करना मंतरी जी का मेरे को दीदार ही नहीं नहीं हो रहा मुझे मत ऐसे तंग कीजिए और हैंड ट्विस्टिंग कीजिए मैं तो 20 में भी अपनी जगे थी 23 में भी अपनी जगे थी आज भी सही जगे खड़ी हूँ मैं राजिस्थान इस मर्दों के प्रतेश में महिलाओं की और विरांगनाओं की दबंग आवास बन कर गुंज रही हूँ मेरा दोश क्या है मंतरी मौदे आलकमान को भी चुनौती दे सकते हैं मैं तो छोटी सी कारे करता हूँ मैं बावफा फर्मादबर्दार हूँ अपने दल के उप्रती गूजर कितनी दिल की गैराईयों से आपको चाहते हैं यह सर्विदित मीना समाज के कदावर नेगता को आप आतंकी की समान उपादी देते हैं जाट समाज की बेटी मंजू को नाते के नाम से लेकर आप चड़े तरहनन करते हैं यह तीनों गूजर, मीना और जाट खेतियार हैं और कॉंग्रेस के मूल वोट बैंक हैं 45% से जादा राजिस्थान में इसका हिस्सा है कजब की शोशल इंजिनियरिंग करने और 6 महीं ने बाद हम चुनाव में जाना जाते हैं वाट शाशन विभाग पर ओसियां विधान सभा की 17 ग्राम पंचायतें करीबन एक पंचायत समिती के बराबर जेडिये विकास प्राधिकरन के अधीन आती है करीबन 7,000 हेक्टेर भूमी करोणों रुपे की राशी की भूमी जेडिये के अधीन आती है रोज मर्या के काम में जेडिये शेतर में आने वाली इन ग्राम पंचायतों को बहुत सारी कटनाईयों का रोजाना देखना पड़ता है उसके कुछ बिंदूओं के बारे में मैं स्पटल पे बात रखना चाहूँगी ग्राम पंचायत द्वारा किये जाने वाले सार्जनिक कारे तथा भवन निर्मान के लिए जेडिये से एनुसी देनी पड़ती है और इसमें बहुत अधिक समय लगता है कंपेरिटिव टू जो रेविन्यू डिपार्टमेंट से हम एनुसी लेते है इसको भी तेजी देने की जरूरत है काश्टकार द्वारा अपनी प्रिशी भूमी को रुपांतरन कराने के लिए जो कठनाईया जेडिये द्वारा आती है उन नियमों के तहट भी हमें सरलता देने की आवशक्ता है क्योंकि काश्टकार के उपर बहुत जादा बोग जाता है सारजिनिक निर्बान कारे के लिए जो बजट में आती है उसके लिए भूमी प्रदान करने के लिए सीधा कलेक्टर को ना होकर जेडिये द्वारा अनुमोतित किये जाने के बाद ही आवंटन किया जा सकता है जिससे बजट गोशना में सारजिनिक निर्बान कारों में बहुत जादा विलमप होता है जेडिये की ग्राम पंचायतें जिसमें नाडी, तालाब, नाले, हैनिकेट आ रहे हैं वहाँ डीमाक करके पंचायत को आवंटन नहीं कर रहे हैं और नरेगा योजना के अंदर का स्विक्रती में भी बहुत जादा कटनायां आ रही है जेडिये से अनोसी की आवशक्ता पड़ती है और ये अनोसी टाइम पर मिलती नहीं और नरेगा के काम भी विलम हो जाते हैं इस प्रक्रिया को भी सरल करने की आवशक्ता है या फिर हम ये कर दें कि नरेगा से संबंध जितनी भी है वो पंचायती राज के अधीने अन्य खेल मैदान चाल देवारी शौचाल इन चीजों का पटे जेडिये जारी नहीं करती खेल मैदान भूमी आवशक्ता पर भी बहुत जबर्दस टक्राव यहां पर होता है जेडिये इनको SDM के लिए कहता है और जबकि ये भूमी जेडिये के सीमाओं में आती है और जेडिये को आवंटन करना उनके अधीन होता है निरंतर ये टक्राश चलता रहता है और इस तरीके से फाइले बहुती रहती है जेडिये के अधीन आने वाली ग्राम पंचायतों में शम्शान भूमी आवंटन की बहुत बड़ी समस्या देखने को आई है जेडिये दुआरा पूरे गावों में शम्शान भूमी में एक सारजनिक पट्टा जारी किया जा रहा है जबकि हमारे हाँ इन ग्राम पंचायतों के अंदर सभी जातियों के अलग अलग शम्शान भूमी होती है इसलिए कृपया उनका सामाजवाईज अलग पट्टा जारी होने का प्राफधान इसके अंदर जेडिये में रिलाकसेशन होना चाहिए जेडिये के अधिन आने वाली ग्राम पंचायतों में जो पुराने कदमी रास्तों को चेहने करके कटान रस्ता करवाने में भी बहुत बड़ी समस्या हैं हमारे को देखने को मिल रही है सद्यों से चले आए जो कटानी रस्ते गामों में चल रहे हैं जेडिये द्वारा राजव से रिकॉर्ड में दर्ज नहीं किये जा रहे हैं नहीं कटान मार्व दर्ज हो रहे हैं और उसका कारण इन रस्तों पर धीरे धीरे अतिक्रमन होकर ये रस्ते बंद की जाने और जो एक मुख्यता मांग मेरी जिस बिंदू पर मैं बोलने के लिए स्वाइच वाशन पर खड़ी हुई हूँ कि ये जो सत्रा पंचायतें मेरे विधान सभा की आई है जेडिये के अधीनाती है इन सत्रा पंचायतों के चम्वालिस रोडों के प्रस्ताफ जेडिये के अंदर पिछले कितनी सालों से धूल चक रहे हैं पाट साल का ये कारिकाल है आखरी बजट सत्र है एक सूथ सड़क जे बहुत जादा पीछे पढ़ने पर 2020 के अंदर जे डी सी थे इंदर जी त्यादा उनको पर्सियू किया गया तो उन्हें कहा कि मार्च तक का तो हमारे पास में इतना बजट नहीं है कि हम इन सरकों को ले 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 आने वाले वित्यवर्ष के अंदर Consolidated Fund में लेकर इसे हम करवा देगी मेरा कहना था कि इतने साल तक आपने नहीं दी है बीच के यर में दे दीजे इलेक्शन यर के अंदर तो एक तलवार लटक जाएगी आप टेंडर कर पाएंगे हो पाएगा नहीं वगा हमारे को इतनी सड़कें चाहिए आप कम से कम बीच क इस एकीस-बाइस के वर्ष में दे दीजे और उन्होंने इन चमालिस सड़कों के एस्टिमेट की राशी को Consolidated Fund के अंदर लेकर पारित कर दिया बट मीन वाइल ही वस ट्रांसवर्ड आउट पोस्ट आउट तो भी Collector in one of the districts, JDC बदलते रहे, नए JDC आते रहे, कहरें करवा रहें, अब करवा रहें, प्रस्ताव चल रहें, सब कुछ कर रहें जो भी वर्थमान में नए JDC आई वे हैं, Mr. Naveen, उन्होंने कहा हमें जल्दी इसकी ASFS निकलवा कर और बहुत जल्दी एक महीने का आप समय मुझे दीजिए, मैं इसको करवा दूगा, हम निरंतर इसकी रिव्यू मीटिंग्स लेते रहे, दो महीने से एक महीने, एक महीने से पंदरा दिन, पंदरा महीने से एक हफता आज तक तो एक हफता आया नी, छे महीने हमारे चुनाफ के बची है, और नौर्थ और वेस्ट जोन के इन एक्सियन से हम निरंतर करते रहें, JDA का चैर्में यहाँ पर है नहीं, JDC है, he's a government servant, and I have no shame in saying that he has no commitment for local people of these 17 panchayats, and no value for his words either, he'll be posted out, उनकी तो ट्रांस्वर होजाएगी, कोई सेलरी रुख नहीं रही है, तिर JDC बगल रहे हैं, और हम यहाँ पर बैठे हैं कि हमारी रोडे स्विक्रित नहीं हुए, और मैं निरंतर निरंतर उं मैडम, अब इतनों की A.S. हो गई है, अब इतनों की F.S. हो गई है, यह प्रगती रिपॉर्ट है, और लेटिस में अब दो दिन की सितिय आपको बताना चाहती हूँ, कि मैंने लेटिस में रिव्यू मीटिंग करी, और मैंने नॉर्थ और वेस्ट जोन्स के दोनों एक्सिय I call the J.D.C. और मैंने J.D.C. से कहा कि 70% से जादा दोनों के अंदर एक पटवारी की रिपॉर्ट के लिए लंबित है, कितना टाइम लगता है एक पटवारी को जाकर एक रिपॉर्ट लेकर आकर देने के लिए, आप साल भर से अंदर एक पटवारी की रिपॉर्ट नहीं ले बैठा है, मुझे लगता है उन्होंने इस शेर को बहुत सीरियसली अडॉप्ट कर लिया और उल्लू बनाने की ये प्रक्रिया करते रहे, हमारे साथ मीठी गोलिया देते रहे, ये सरकारी अफसर शाही जन प्रतिनिद्यों को गोली देने का काम कर रही है, ओसियां से आपक हमसे वारता गर रहे थे, क्यों आपने अपनी टीम्स वाँ गावों में भेजी, क्यों आपने रस्ते के पूरे रूट देखे, क्यों उनके AS को आपने कर दिया, क्यों आपने FS किया, ये futile exercise क्यों करवाई, गावों में उन सब को पता है कि यहां पे प्रस्ताब बने, इस र का लिया गया विज्यवर्श में वो गर इन नोडु पर टो उपती है वहापर अज़ा सब्गाइए हुआ अधर जडीरियमे तक त्रॉटू के उसके Sayabhi एसा क्या हो गया दो दिन में प्रगती रिपोर्ट पंदरा दिन पहले पहले आज आप कह रहें कि नहीं देंगे तो आपको साल भर पहले नहीं पता था आप हमें दो साल पहले कहते थे हम उसके लिए और कोई रेविन्यू सोसे डूनने की कोशिश करते कि हम उन रोडों छे महीने पहले आज आप मार्च में हमें कह रहें कि हम नहीं देंगे उधर आप 10 करोड के प्रस्ताव ले चुके हमारे से मिसिंग लिंक पे कहां से हम इनको 44 रोडों को एड़्जस करेंगे सच बात पूछिए तो उन्हें एक दिन महफिल सजाने का शौक आया सच बात पूछिए तो उन्हें एक दिन महफिल सजाने का शौक आया मैंने देखा कि क्या हुआ यका यकिन दो दिन मुवे वो सनम जो खुदा बन गए उनका दीदार करना मना है वो सनम जो खुदा बन गए उनका दीदार करना मंतरी जी का मेरे को दीदार ही नहीं हो रहा उनकी महफिल में जब कोई आए उनकी महफिल में जब कोई आए तो पहले अपनी नजरें जुका कर आए समझ वालों समझ लेना समझ से काम लेना समझ में काश आ जाए समझना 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 तो इतना ही कहना स्थीफा देना मैं उस महफिल का हिस्सा नहीं थी उस दिल मुझे मत ऐसे तंग कीजिए और हैंट ट्विस्टिंग कीजिए मैं तो बीस में भी अपनी जगे थी तेईस में भी अपनी जगे थी आज भी सही जगे खड़ी हूँ पिर मैंने फिर सोचा के चलिए पोलिटिकल रिवेंश फुल अटिटिट इन्ही दो दिन में क्यों हूँ इसी दो दिन के अंदर ऐसा क्या घटना क्रम हो गया तो मैंने पूछा मैंने पूछा अर्ज करी बंदे परवर से क्यों सितम ढ़ा रहे हो हम पर बात सुनकर हसकर मुस्करा कर वो बोले हमसे टक्राना मना है मैंने भी मुस्करा कर कह दिया गलत में हां से हां मिलाना मेरी विरासत नहीं है प्रियंका गांधी जी के नारे को आत्मसाद कर रही हूँ लड़की हूँ लड़ सकती हूँ दुरापती नहीं हूँ बहरी क्रिशन की आवशकता नहीं है मुझे अपनी रक्षा के लिए मैंने दस साल जबर के अंधेरों में जिंदगी गुजारी है मैंने दस साल दोज़क पे सजडे किये हैं इस धर्ती पे दोज़क का नाम कारागरा को कहता है उसी कारागरा पे मैंने दस साल सजडे किये हैं मैंने काटों से नहीं फूलों से धोके खाए हैं मैं सहारों से धोका खाई हूँ अब सहारों से बच के चलती हूँ मैं राजिस्थान इस मर्दों के प्रदेश में महिलाओं की और विरांगनाओं की दबंग आवास बन कर गुंज रही हूँ मेरा दोश क्या है मेरा दोश क्या है मेरा दोश क्या है मेरी वार्दात क्या है मेरी वार्दात कुछ भी नहीं मेरी वार्दात कुछ भी नहीं सब बजा लेंगे आप तो मंत्री मौदे आला कमान को भी चुनौती दे सकते हैं, मैं तो छोटी सी कारी करता हूँ, बावफा फर्मादबर्दार हूँ अपने दल के उप्रती, मुझे इस दोट दिन के घटना करम पे अफसोस होता है, और मैं कह देना चाहती हूँ, क्या पता एक रवया शायद उन्हों मैं सोच लिया हूँ, कि हम तो डूबेंगे, जो डूबेंगे सनम, तुम को भी साथ लेकर जाएंगे, तो मैं नहीं डूबूँगी, मैं तो पहले भी नहीं आई थी, राठोर साब ने बिल्कुल कर दिया, मैं तो रंधावाजी को धन्यवाद देना चाहती हूँ, जो देते हैं, मीना समाज के कद्दावर नेगता को आप आतंकी की समान उपादी देते हैं, जाट समाज की बेटी मंजू को नाते के नाम से लेकर आप चरतरहनन करते हैं, ये तीनों गूजर, मीना और जाट खेतियार हैं और कॉंग्रेस के मूल वोट बैंक हैं, पैटालिस पर यहां सितमगरी के तरीके सिखाए जाते हैं, निगाहें उठती नहीं, खम उठाए जाते हैं, मैं मुख्यमंत्री जी से अनुरोद करूंगी, कि इस रिवेंश फॉल एटिट्यूट, क्योंकि मैंने आपके आतंकी की उस उपाधी की और नाते की उस वक्तवे की निंदा करी तो महाँ पर जेडी सी मेरे ओस्या की चवालिस सडकों को रातो रात मना कर देता है, इस पॉलिटिकल रिवेंश वल एटिटूट, लेट राधिस्तान सीट, कि अगर मैं सही पर सही खड़ी होकर अपने दल के लिए, अपने समाज के लिए, मन्जू जात, हमारे समाज का सरकार का वक्त वे इतना था, कि कब-कब F.I.R. हुई और कब हमने अरेस्ट किया, और मैं इस बात का समर्थन करती हूँ, कि हमें परिवार के बाहर नौकरी नहीं देनी चाहिए, उसका कारण है, कि अगर हमने परिवार के बाहर नौकरी देई, तो जो हमारा पीछे रूरल है, उसके अंदर हो सकता है कि पियर में ब्लैक मेल करने के जाईए, तुम नौकरी लेके आईए, किसी की नहीं तो हम घर में नहीं रखेंगे, इसलिए हमें परिवार के बाहर नौकरी नहीं देनी चाहिए, वो बच्चे, शहीद के बच्चे, डॉक्टर, इंजिनियर, आई देवर को दिया है क्या, मत करिए इस तरीके से चलिए धार, आपने सरकार का, रुकिये मैं फिनिश कर रहे हूं, यह सरकार का वक्तवे मैं से अग्री करती हूं, लेकिन आपने वक्तवे को कैसे पेश किया, आप कहिए कि उन्होंने बैन हैंडलिंग हुई, काज फोड़े य करूंगी, कि यकायक जो 44 रोडों को रोक दिया गया है, उसमें आप सीरिसली इंटवीन करिये, और मंतरी जी क्योंकि आजकर जिद पे आजाते हैं, और उनकी जिद सबसे बड़ी होती है, उसके आगे सब नदमस्तक हो जाते हैं, वो अगर जिद प्याड़ गए, और यह र मार्जू को वो समझ रहे हैं पानी, मेरी रोडे रोक कर नहीं कर मेरा हाथ मरोड पाएंगे आप, मैं सही के लिए खड़ी हूं, उन्जद प्रतिन दियू से और उसकभी उसमें मेरे को गुरेज नहीं हुआ है, चै महीने की अवदी है, हम सब चुनाव में जा रहे हैं, यह